मैंने एक अनजान सी जगह पर एक बड़ा सा सर्कल बनाया है और ये है एक रैंडम सब्सक्राइबर, और अगर ये इस सर्कल के अंदर पूरे 100 दिन रहता है तो मैं इसे दूंगा पूरे $5 लाख। सर्कल के अंदर पैर रखते ही 100 दिन का काउंटर शुरू हो जाएगा। टाइमर शुरू हो गया है, अब इसे इस सर्कल के अंदर 100 दिन रहना होगा।
यहाँ तो कुछ भी नहीं है।
हाँ, अब तक नहीं है। क्रिस,
अब मैं यहाँ एक घर को रखने वाला हूँ।
इससे मेरा कॉन्फिडेंस और बढ़ गया है।
आप जानते थे कि एक घर को क्रेन से उठाया जा सकता है?
मुझे इसका जरा भी एक्सपीरियंस नहीं है। इसे नीचे कैसे रखते हैं?
उप्स, वो सीढ़ियां बचाकर।
तुम जानते हो एक्चुअली
और इस घर के अंदर खाना है, कपड़े हैं और 100 दिन जिंदा रहने के लिए जरूरत की सारी चीजें रखी गई हैं।
ये इससे भी बुरा हो सकता था।
ओह नो, ओह my gosh.
और यह है शॉन की फैमिली। मैं चाहता था कि चैलेंज शुरू होने से पहले आप इससे एक बार मिल लें।
All the best honey.
जीतने के लिए कुर्बानी देनी पड़ेगी बहन।
तुम सब भी देखोगे, मैं $5 लाख लेकर ही सर्कल से बाहर आऊंगा।
मुझे विश्वास है।
सबकी बहुत याद आएगी। शायद मैं रोने वाला हूँ।
वीडियो अभी बस शुरू ही हुआ है और सब इमोशनल होने लगे। गुड लक, $5 लाख तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं।
मैं सच में इमोशनल हो रहा हूँ, पर 3 लाख कैलोरीज और 100 दिन, एक प्लान है। खाना ऑर्गेनाइज करते हैं, कपड़े देख लेते हैं और दिमाग को बिजी रखने का रास्ता ढूंढते हैं। अगर मैं इस सर्कल से बाहर जाता हूँ तो जिंदगी भर पछतावा होगा। एक दिन हो गया, अब 99 बाकी। चलो काम पर लगते हैं, ठीक है? स्ट्रेटेजी सेशन नंबर 1, यहाँ क्या क्या है और कितना है और कैसे ऑर्गेनाइज करना है सोचते हैं।
अगले 100 दिनों के लिए तुम्हें इतना ही खाना मिलेगा, तो अगर तुम ये सारा खाना पहले 50 दिनों में ही खत्म करते हो तो खेल खत्म।
पहले पहले मुझे ये सारा खाना बहुत ज्यादा लग रहा था।
शॉन,
हेलो,
हम दर्जनों कैमरा से 24 घंटे इसके हर कदम पर नजर रखे हुए हैं। अगर वो उस रेड लाइन को क्रॉस करता है तो हमें पता चल जाएगा। क्या लगता है इस चैलेंज का सबसे हार्ड पार्ट कौन सा होगा?
यहाँ अकेले रहना, कोई मुकाबला ना होना, इतने दिन सर्कल में रहना, पता नहीं मैं
<laughs> वो अब भी
<laughs> मुझे पता
क्या करूंगा,
हमसे बात कर रहा है, लेकिन हम बाहर आ चुके हैं।
नहीं।
और खुद से बातें करना।
सुनो शॉन, शायद से वो निकल गए।
मुझे उनसे नफरत है, क्योंकि क्रिस ने मेरे घर को परफेक्टली उतारा था, इसलिए ये पानी नहीं जा रहा। बहुत ही बढ़िया क्रिस, अब मुझे इसे पूरे 100 दिन झेलना होगा। मौसम साफ है तो बाहर जाने के लिए अच्छा दिन है और कुछ सब्जियां लगाते हैं। ओह, मुझे चलते हुए ध्यान देना होगा, क्योंकि अगर उसे क्रॉस कर दिया तो गेम ओवर। उस रेड लाइन का मतलब है मौत। अगर उसे छू लिया तो सब खत्म। तो कुछ लकड़ियों को पीछे ले जाता हूँ और एक सेकेंडरी लाइन बनाता हूँ। तो अब मेरा ब्यूटीफुल सर्कल तैयार है।
शॉन, और सब कैसा चल रहा है?
आ जाओ। बहुत बढ़िया।
अरे एक मिनट, क्या ये चीरियो है? 100 दिनों के लिए बस इतना ही खाना है तुम्हारे पास, तुम एक चीरियो वेस्ट कर रहे हो। ठीक है, बढ़िया।
वाह, ये बहुत लजीज है।
शॉन इतनी तेजी से रूटीन बना रहा है कि मैं हैरान हूं। ये ऑफिशियली 10वां दिन है। सॉरी मैंने ऐसे कपड़े पहने हैं, एक चॉकलेट फैक्ट्री देकर आ रहा हूं। शॉन इनमें से किसी भी कैमरा में नजर नहीं आ रहा। शॉन, क्या तुम बाथरूम में हो?
क्या?
शुक्र है वो कहीं भागा नहीं है।
हे, गुड गुड।
ब्रो, क्या हाल है? आओ गले लग जाओ।
हाँ, क्यों नहीं।
तुम अपने वजन पर भी ध्यान रख रहे हो,
मैं हर 7 दिन में वजन चेक कर रहा हूँ।
तो आखिरी दिन तक पहलवान बनना चाह रहे हो।
हाँ, आखिर तक मैं फिट बन जाऊंगा और $5 लाख का मालिक भी।
तुम्हारी वाइफ मुझे दुआ देगी। लगता है यहाँ सब कुछ ठीक चल रहा है। एक महीने बाद मिलते हैं।
एक महीने बाद। शायद ये मजाक था, पर सच भी हो सकता है। गार्डन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं इन्हें उस रेड लाइन से थोड़ा दूर लगा रहा हूँ। मैं उन जीते हुए पैसों से मैं मेरे फार्म को 100% सोलर पावर पर चलाना चाहता हूँ। मेरा फार्म पूरी तरह टेस्ला जैसा होगा, यही मेरा सपना है। मैं फार्म हाउस पर यही करना चाहता हूँ। उन पैसों को जीतने का इंतजार नहीं हो रहा।
और शायद इसके बाद मैं एक लंबे वेकेशन पर जाऊंगा। ओह, अभी अभी जिमी ने बताया एक तूफान आने वाला है। पूछ रहा था तूफान आने पर सर्कल से बाहर जाओगे? मैंने कहा मैं ओक्लाहोमा से हूँ। वो मैं उस प्लास्टिक के लिए सर्कल से बाहर जाकर 5 लाख खोना नहीं चाहता। ओह देखो, बारिश शुरू हो गई। मेरे पैसे तो हवा में उड़ रहे हैं। ठीक है, मैं अंदर जा रहा हूँ। ये छत तो बुरी तरह से लीक हो रही है। टॉयलेट भी फ्लश नहीं हो रहा है क्योंकि मेरे ख्याल से बारिश के पानी से पूरा टैंक भर गया होगा।
तुम हमारे पीछे वो आदमी देख रहे हो? वो इस सर्कल में पूरे 16 दिनों से है।
ये तो तुम्हारे भूखे रहने वाले चैलेंज से भी ज्यादा है, है ना?
याद दिलाने की क्या जरूरत थी?
क्या तुमने अभी तक सेकंड फ्लोर देखा है?
नहीं, वहां जाने की कोशिश कर रहा हूँ।
ये बहुत स्टीप है।
ए जिमी, तुम गंजे हो।
मैं इस सब से दूर रहूंगा क्योंकि अगर मैं अंदर रहा तो वो एक दूसरे को परेशान करेंगे, ना कि मुझे।
क्योंकि बॉयज परेशान कर रहे हैं तो उन्हें यहीं छोड़ देता हूँ। मैं यहाँ तभी सीढ़ी लगाऊंगा जब तुम माफी मांगोगे। चलो मांगो।
हमें बाहर निकलने दो। हम बाहर निकलने के लिए तैयार हैं।
पहले माफी मांगो।
I am sorry, तुम गंजे हो। सॉरी, तुम्हें गंजा कहा मैंने।
क्या ये इतना मुश्किल था?
हाँ, बहुत।
बॉयज ने कल मेरे पूरे घर को तहस नहस कर दिया। मेरा यार्ड पूरी तरह कांच से भरा हुआ है। मैं परेशान हो गया।
मुझे डर है कि कहीं ये चैलेंज शॉन के दिमाग पर हावी ना हो जाए।
फिर से मेरे घर में घुसकर हल्ला मचाओगे? नहीं, मुझे नहीं लगता। इसे इस जगह नहीं लगना चाहिए था।
क्या हाल है चैंडलर?
मुझे डर लग रहा है।
हाँ, मुझे भी लगता। हमने ये झूला 2 घंटों में लगाया है।
मुझे नीचे उतारो।
शानी, तुम्हारे 25 दिन पूरे होने का जश्न मनाने के लिए हमने यहाँ एक मेला लगाया है ताकि तुम मजे कर सको।
क्या बात है, सीधे नेट में जाएगा। ओह
रो, इंस्टामार्ट कर रही हूँ। Want anything?
वो
कितने?
हाँ, और वो भी मंगवा लेना जिससे बैटरी क्या बोलते हैं। हाँ, और वो किचन वाला जिससे पुल करते हैं।
And done. ये से लेके वो तक स्विगी इंस्टामार्ट पे सब मिलेगा।
In just 10 minutes.
India का इन्वेस्टिंग हो जाए smart. ₹0 brokerage. Angel One super app for smart investing.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
ओ तेरी।
ओ, पहली बार में ही, क्या बात है।
ये गेम मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई।
ओह my gosh, मुझे ऊंचाई से डर लगता है। 25 दिन हो चुके हैं, तुम्हें लगता है तुम 100 दिन पूरे कर पाओगे?
उसमें कोई शक नहीं।
ये कंपटीशन एक बड़ा बलिदान है। मैं मेरे बच्चों के साथ वक्त बिताना चाहता हूँ। जल्दी ही वो बड़े हो जाएंगे और चले जाएंगे। ये बहुत मुश्किल है। तो मैं मेरे कपड़ों को ऑर्गेनाइज कर रहा था और वो करते हुए मुझे उनमें नोट्स मिले। ये मेरी बेटी की ओर से है, सबसे छोटी वाली। मेरी एक बीवी और 4 बच्चे हैं। मैं पिछले 18 सालों में इतना अकेला कभी नहीं रहा हूँ। खाना बचाना, सर्वाइव करना, ये मुश्किल तो होगा, पर जो मुझे सर्कल से बाहर ले जाएगा वो होगा ये अकेलापन। फिलहाल मैं सोचना नहीं चाहता। मैंने गॉर्डन रामजी से बहुत कुछ बनाना सीखा है।
क्योंकि मैंने उसे सिर्फ 3 लाख कैलोरीज जितना ही खाना दिया है, तो शॉन को उसे सच में बहुत ही संभाल कर खाना होगा और हमने उसे बहुत ही अजीब चीजें दी हैं खाने के लिए।
तो ये मेरी सबसे पहली बुरी डिश है। ये बस मेरा कल का बचा हुआ कुछ खाना है। ये घटिया है। इसमें बस गोभी है। वहाँ ऊपर भी कैमरा है। मैं इस 100 दिनों वाले चैलेंज में नंगा नहीं सोने वाला। जिमी, मैं ये तुम्हारे लिए कर रहा हूँ ताकि तुम्हें भयानक सा नजारा न देखना पड़े। सुबह उसने कहा, हे शॉन, तुम्हारे बिस्तर में मकड़ी घुस गई है। मैंने मेरा बिस्तर पलट दिया। मैं सर्कल से बाहर जा रहा हूँ। ये मेरा आखिरी दिन है। आप ये लंबे समय से देख रहे हो। Mr Beast के एक वीडियो में एक सर्कल के अंदर रहना एक आम बात है। 39वां दिन है। आज फादर्स डे है। रात भर लगता रहा जैसे मैं अपने घर में हूँ। फैमिली की बहुत याद आ रही है। आज का दिन मुश्किल होगा।
शॉन नहीं जानता था कि मैं उसकी फैमिली को उसे फादर्स डे पर सरप्राइज देने के लिए सर्कल में लाया हूँ। शॉन, तुम्हारे लिए प्रेजेंट लाए हैं।
सच में?
Happy Father's Day.
oh <laughs>
Daddy.
इसे यहाँ फंसाने के लिए मुझे बुरा लग रहा है। इन्होंने प्रेजेंट खरीदने से पहले मुझसे कोई राय नहीं ली और मैं एक छोटी सी बच्ची से अपने डैड को प्रेजेंट देने के लिए ना नहीं कह सकता था, तो मैं भी साथ आ गया। ठीक है, मैं इसे अप्रूव करता हूँ।
ओ my gosh.
ये अच्छा Gift है और तुम्हें सिर्फ ये गिफ्ट ही नहीं मिल रहा है, ये अगले 24 घंटों तक तुम्हारे साथ रहने भी वाले हैं।
ओह नहीं, तुम यहाँ बहुत बोर होने वाले हो। <laughs>
क्या वो मेरी ड्राइंग्स हैं फ्रिज पर?
हाँ, वो तुम्हारी ही ड्राइंग्स हैं। ये इसने बचपन में बनाई थी।
वाह, मुझे नहीं लगा था आपने ये रखी होंगी।
ओह, ये मेरी बीवी है। ओह <laughs>
शॉन लगभग एक महीने से अपनी फैमिली से नहीं मिला था, तो मैंने अगले दिन तक उन्हें थोड़ी प्रिवेसी देने का फैसला किया।
Love you. उसे रेड सर्कल के बाहर जाकर मजा आता होगा ना?
हाँ।
बहुत बहुत शुक्रिया जिमी, मुझे बहुत खुशी हुई।
ये एक नया दिन है और यहाँ रायन आया है जो पूरे अमेरिका का सफर तय करके मुझे ये पेनी देने आया है।
Hey guys.
Shawn, मैं अंदर आ रहा हूँ।
आ जाओ।
जानते हो इसके हाथ में क्या है?
एक पेनी। हाँ, मेरे बच्चों ने मुझे इस बारे में बताया था।
अच्छा, पता है इसके हाथों में ये पेनी क्यों है? ओ नहीं, सच में?
वाकई?
ओ नहीं, मैं तुम्हें ये टाइम पास के लिए दे रहा हूँ।
हाँ, सच में?
लो, ये लो। कल इसका 50वां दिन है और हमने एक सरप्राइज प्लान किया है, इसे मत बताना। ओके ओके, बाय, मिलते हैं
ओके।
ओके।
शॉन। ये ऑफिशियली 50वां दिन है और शॉन अब भी सर्कल के अंदर ही है और इस खास पल को मनाने के लिए मैंने कुछ यूट्यूब फ्रेंड्स को इनवाइट किया है।
ये हम हैं, इसके यूट्यूब के दोस्त। मुझे एक ब्रेक चाहिए।
शॉन, शॉन आज कितने दिन हो गए हैं?
50?
सही कहा, तुम्हारे सामने यहाँ पूरे $1 लाख कैश हैं। अगर अभी बाहर निकलोगे तो तुम इन्हें रख सकते हो।
नहीं, $1 लाख मैं यहाँ कुछ दिन रहकर पूरे 5 पा सकता हूँ।
पर क्यों?
क्या तुम मजाक तो नहीं कर रहे हो?
ओ अच्छा, अगर ये 1.5 लाख होते तो क्या करते? उतने काफी होते।
अगर 4 लाख के ऊपर की ऑफर होती तो।
तुम पागल हो गए हो।
<laughs>
$4 लाख? ठीक है, खैर सोचा था तुम हाँ कर दोगे, इसलिए मैंने एक मार्चिंग बैंड को भी बुलाया है। बैंड को यहाँ ले आओ।
ओह गॉश,
बहुत अच्छे। वाह।
50 जानते हो इस बैंड की खास बात क्या है? ये यहाँ पूरी रात बजाने वाले हैं।
क्या
Good luck. पहले 50 दिनों तक मैं देखना चाहता था कि शॉन ये कर सकता है या नहीं।
मैंने कर दिखाया है ना? पूरे 50 दिन हो गए।
इस चैलेंज के लास्ट हाफ हिस्से के लिए हमने कुछ बहुत ही क्रेजी चीजें प्लान की हैं।
आपने पहले कभी ऐसा देखा नहीं होगा।
Oh my gosh!
अरे बाप रे,
Oh my gosh!
सोचा नहीं था इसका ऐसा अंत होगा। July 4th, 54th day, happy birthday America.
तुम लोग तैयार हो?
चलो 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 चलो,
ओ, भागो भागो।
4 जुलाई मुबारक हो शॉन। क्या वो सर्कल से बाहर आ रहा है?
सर्कल को देखकर चलना होगा।
चलो अंदर, जरा संभल के। मैंने बस रैंडम पटाखे खरीदे थे, सोचा नहीं था इतना बवाल मच जाएगा। फायरिंग रोको, रोको फायरिंग, मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा।
बड़ा चमकीला शो था।
रुक जाओ।
ये बहुत बढ़िया था।
हाँ, मैं भी यही कहने वाला था।
सच में हमें पटाखों का एक्सपर्ट होना चाहिए था।
हाँ, वो मैं पहले से ही हूँ।
जरूरी यह है कि 5 जुलाई हो चुका है, इसका मतलब हमें जाना होगा और आतिशबाजी नहीं होगी।
हाँ, हम 5 जुलाई को बिल्कुल सेलिब्रेट नहीं करने वाले हैं।
चलो वापस चलते हैं।
ठीक है, thank you. सोच के डर लग रहा है जिमी आगे क्या करेगा।
तुमने कहा तुम्हें डर लग रहा है कि मैं आगे क्या करूंगा, तो तुम्हें एक महीने के लिए अकेला छोड़ दूं?
हाँ नहीं, वो तो और भी बदतर होगा।
ठीक है, एक महीने बाद मिलेंगे।
<laughs> नहीं।
नहीं, ये तुमने क्या कर दिया शॉन?
<laughs> एक महीने बाद चैलेंज के लगभग उतने दिन ही बचे हैं,
एक डेड यूट्यूब चैनल से भी तुम महीने का 20 से 30 हजार कमा सकते हो, कोई तुक्के लगा के नहीं, इसकी स्किल सीख के। और अगर ये स्किल सीख
दिन ही बचे हैं। तो पूरी कहानी ये है, ऐसा कई बार हुआ कि मैं लाइन के बहुत करीब से गुजरा। सर्कल को देखकर चलना होगा। मैं एक दीवार बनाने की सोच रहा हूँ। अगर जिमी सच में 30 दिनों तक नहीं आने वाला तो उसके वापस आने तक पूरी दीवार बना लेनी चाहिए। आज मैंने खाया एक मिक्स वेजी से भरा कैन और टर्की से भरा कैन, वो भी बिना गर्म किए। खाना बहुत जल्द खत्म होने वाला है। यह है मीट और इसकी गंध। <laughs> मैंने कुछ सोचा है कि मुझे इस 60 फीट के सर्कल में क्या करना चाहिए। मैंने दीवार बनाई, एक गार्डन, एक फायर पिट जिसे इस्तेमाल करना मुश्किल है। घर के पीछे एक फेंस भी बनाई है, एक हैमक भी बनाया। तो मैं बस यहाँ जिंदा रह रहा हूँ। अब मुझे कुछ भी करने का मन नहीं है, तो अब पूरा टाइम सोने वाला हूँ।
वो रहा शॉन का घर और मैं वहां 30 दिनों से नहीं गया हूँ। देखते हैं वो जिंदा है या नहीं। मजाक कर रहा हूँ, मैं रोज उसे कैमरा पर देखता हूँ और वो जिंदा है। उसने सर्कल के इर्द गिर्द एक दीवार बनाई है। चलो देखें उसका हाल कैसा है। ए बडी, तुम्हें मेरी याद आई?
हाय। <laughs> बहुत सच में मैं सीरियसली कांप रहा हूँ।
सब अच्छा लग रहा है? हमसे मिलने के लिए इतने एक्साइटेड थे?
हाँ सच कह रहा हूँ। मेरा मतलब कि ये देखो मैंने कैसे सेट किया हुआ है।
वाह, सोचा नहीं था कि शॉन से 30 दिनों तक ना मिलने का उस पर इतना असर होगा।
ओह,
तुम बहुत ही पतले लग रहे हो, तुम्हारा वजन घटा है?
कुल 11 किलो कम हुआ है।
वाह, इन 30 दिनों में हमने बहुत कुछ किया है। तुमने क्या किया?
ये मेरी स्टॉर्म विंडो है और मैं यहाँ से बारिश को आते हुए देखता हूँ और बिजलियों की आवाज़ सुनता हूँ।
अरे वाह, बढ़िया।
Thank you.
अब चीजें और मुश्किल होने वाली हैं। आखिरी 10 दिन बहुत भारी होंगे।
क्या कहा तुमने?
तुम फिक्र मत करो।
मुझे लगा था कि 30 दिनों का चैलेंज मेरा सबसे सबसे हार्ड चैलेंज होगा, पर लगता है वो कुछ और भी करने वाला है जिसकी मुझे फिक्र है।
शॉन, एक केक को बीच से कैसे काटा जाना चाहिए?
एक चाकू से।
ओके, एक घर को बीच से कैसे काटा जाना चाहिए?
ओ मारे गए।
ओह, देखो वो बार बार खिड़कियों को चेक कर रहा है कि हम घर को बीच से काट रहे हैं या नहीं।
हो रहा हूँ। हम पैसों के लिए जिंदगी लगा देते हैं। मैंने साल का 1/3 हिस्सा गंवा दिया 5 लाख के लिए। अपनी जिंदगी को सोच समझ कर खर्च करें।
कैसा लग रहा तुम्हें?
मैं यहाँ से जाने के लिए बेताब हूँ।
अच्छा, कुछ देर यहीं रुको, मैं सरप्राइज सेट करता हूँ।
हाँ, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, कोई रिस्क नहीं लूंगा।
ठीक है।
बस कुछ ही मिनट्स बचे हैं। बाहर लोगों की आवाजें आ रही हैं, साफ सुनाई दे रही हैं, जैसे कि बाहर सैकड़ों लोग बात कर रहे हो। रुको, कुछ हो रहा है।
सब लोग सुनो, वक्त हो गया है, उल्टी गिनती शुरू करो। 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, आ जाओ बाहर।
क्या? Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh,
तुमने ऑफिशियली 100 दिन पूरे कर लिए हैं। इस रेड लाइन पर पैर रख दो।
तुम्हें पक्का यकीन है?
100 दिन पूरे हो चुके हैं।
ओके।
चैलेंज खत्म हुआ।
वो <laughs> बहुत मिस।